Hello friends, RSS teaching centre में आपका स्वागत है। आज हम Bihar police का पांचवा सेट स्टार्ट करेंगे। इससे पहले चार सेट अपलोड कर दिए हैं, नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। और इसका पीडीएफ सेंड कर दिया जाता है RSS teaching center Telegram में। और Bihar police का डेट भी आ गया है, तो अब तेज़ी में रिवाइज करना है। तीस दिन में तीस सेट जरूर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रिवाइज कीजिएगा। तो देर ना करते हुए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से चलेंगे। करा राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अठारह सौ अट्ठाईस में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है क्वेश्चन में कि भारतीय संविधान में पहला संशोधन किस वर्ष किया गया था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित की गई थी, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कहाँ, कश्मीर में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में भारत में स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार को कम किया जाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि राष्ट्रीय आपातकाल के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि नौकरशाही का कार्य है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। उपयुक्त सभी, सरकार के नीतियों को लागू करना, प्रशासन चलाना, मंत्रियों की सहायता करना, सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है खाली स्थान पूर्वी पर्वत श्रृंखला के रूप में जानी जाती है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पटकाई पहाड़ियाँ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है क्वेश्चन में कि सुरक्षा प्रकोष्ठ रिंग फेंस की नीति संबंधित है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, वारेन हेस्टिंग्स से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है क्वेश्चन में कि All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, लाला लाजपत राय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्म परावर्तक किस स्थान पर दिया था, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सारनाथ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में कर रहा है कि निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकार को लागू करने की शक्ति दी गई है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सर्वोच्च न्यायालय के, यानी सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन में कि जिस समिति की सिफारिश पर भारत में पंचायती राज की स्थापना की गई उसका अध्यक्ष कौन था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बलवंत राय मेहता हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन में कि पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। पं, पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी राज्य सरकार के द्वारा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम को लघु संविधान मिनी यानी कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, बयालीसवां। नेक्स्ट क्वेश्चन करा मेघालय का पठार संरचना की दृष्टि से किसके समकालीन है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, छोटा नागपुर के समकालीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित प्रत्यक्ष करों में किस कर से सरकार को अधिकतम राजस्व की प्राप्ति होती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, निगम कर, कॉर्पोरेट टैक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा भारत में सबसे अधिक कॉफी उत्पन्न यानी कि उत्पन्न करने वाला राज्य कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कर्नाटक। कॉफी में कर्नाटक हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है भारत में जनसंख्या वृद्धि के इतिहास में कौन सा वर्ष महाविभाजन वर्ष कहलाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उन्नीस सौ इक्कीस को महाविभाजन वर्ष और लघु विभाजन वर्ष कहेगा तो उन्नीस सौ इक्यावन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में कौन सा एक राजकोषीय नीति का उपकरण नहीं है? तो कौन नहीं है? तो सी ब्याज दर नहीं है और बाकी सभी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित होती है तो राष्ट्रीय आय में तृतीय क्षेत्र का अंश क्या होगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि संसद के लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बाईस गो, पंद्रह गो लोकसभा से होता है और सातों राज्यसभा से होता है।
करा क्वेश्चन में कि अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलाने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जनवरी अठारह सौ सत्तावन में, जनवरी अठारह सौ सत्तावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन करा अमृत बाजार पत्रिका पत्रिका के स्थापना किसने की है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, शिशिर कुमार घोष हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा गांधी इरविन समझौता हस्तांतरित होने में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तेज बहादुर सप्रू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किए? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अरविंद घोष। नेक्स्ट क्वेश्चन करा सांप्रदायिक अवार्ड एवं पूना पैक्ट में क्रमशः दलित वर्ग के लिए कितनी सीटें दी गई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इकहत्तर और एक सौ अड़तालीस, इकहत्तर और एक सौ अड़तालीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा क्वेश्चन में कि वर्ष अठारह सौ निन्यानवे और उन्नीस सौ के बिरसा मुंडा यानी कि मुंडा क्रांति का नेता कौन था? तो बिरसा मुंडा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है यदि दूध को, करा क्वेश्चन में यदि दूध को ग्रीष्म काल में फ्रिज के बाहर रखा जाए तो वह खट्टा हो जाता है, इसका कारण क्या है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा जी, यानी कि लैक्टोज एसिड में, यानी कि लैक्टोज एसिड में लैक्टोज शर्करा का रूपांतरण हो जाता है, बी ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा पीतल में कौन सी धातुएं हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पीतल तांबा जस्ता मिलकर बनता है। उसके बाद का रहा है क्वेश्चन में कि हमारे भोजन में आयोडीन युक्त नमक होना क्यों महत्वपूर्ण है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यह थायराइड ग्रंथि को सुचारू संचालन में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा सोने का घोला जा सकता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक एसिड तथा एक भाग नाइट्रिक एसिड। करा क्वेश्चन में कि किसी कमरे को ठंडा किया जा सकता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, संपीड़ित गैस को छोड़ने से। करा लोलक के लंबाई, तो इसका क्या हो जाएगा सही आंसर? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। करा क्वेश्चन में कि खारे जल के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है, तो क्यों जल जाती है? तो इसका सही आंसर क्लोरीन के कारण।
कराए क्वेश्चन में प्रकाश के उद्दीपन के कारण पौधे में होने वाली गति क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, प्रकाशानुवर्तन हो जाएगा, पैंतीस का एक हो जाएगा। करा निम्नलिखित में किस विटामिन में क्वाल्ट होते हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, विटामिन बी बारह। उसके बाद कह रहा है कि तीन के प्रथम पांच गुणज का औसत क्या होगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अड़तीस का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। उनचालीस का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उनचालीस का बनाइएगा तो। उसके बाद चालीस का कर रहा है तो चालीस का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चालीस का डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इकतालीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर इकतालीस का डी ही हो जाएगा। बयालीस का कहेगा तो बयालीस का सही आंसर डी हो जाएगा। तैतालीस में देखते हैं, करा किस किस प्रकार की मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की अधिकता होती है? इसका सही आंसर एक हो जाएगा, काली मिट्टी में। करा किस फसल के लिए पानी की अधिकता आवश्यक यानी कि अधिकता आवश्यक है लेकिन जमाव नहीं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, चाय के लिए। करा क्वेश्चन में कि मूलभूत मौलिक अधिकारों का प्रमुख उद्देश्य है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता को सुनिश्चित करना। उसके बाद कह रहा है क्वेश्चन में कि मौलिक कर्तव्यों को संविधान में सम्मिलित किया गया है, इसका प्रयोजक, तो छियालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मौलिक अधिकारों को और अधिक समर्थन बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन कराए क्वेश्चन में राष्ट्रीय आपातकाल के समय लोकसभा की अवधि को प्रथम बार राष्ट्रपति द्वारा कितने समय के लिए बढ़ाया जा सकता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बारह महीने के लिए बढ़ाया जाएगा। करा राष्ट्र राष्ट्रीय आपातकाल के समय लोकसभा के अवधि को प्रथम बार राष्ट्रपति द्वारा कितने समय के लिए बढ़ाया जा सकता है? तो डी हो जाएगा, एक एक साल के लिए।
करा है क्वेश्चन में कि टर्की की राजधानी, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा अंकारा, अब टर्की हो गया इसका नाम। करा है बांग्लादेश की मुक्ति के समय पाकिस्तान के शासक कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यहाँ खा थे। उसके बाद कर रहा है इंडिया डिवाइडेड के लेखक थे, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इंडिया डिवाइडेड राजेंद्र प्रसाद हो जाएगा ना, डी हो जाएगा, डी हो जाएगा राजेंद्र प्रसाद, इंडिया डिवाइडेड राजेंद्र प्रसाद। करा है क्वेश्चन में देश के स्टॉक एक्सचेंज को कौन नियमित करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सेबी करेगा। कौन? सेबी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है दाचीगाम अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में है? इसका सही आंसर एक हो जाएगा, जम्मू कश्मीर में। करा है क्वेश्चन में औद्योगिक विष अनुसंधान औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, लखनऊ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा वास्को डी गामा सीधे समुद्र मार्ग से पुर्तगाल से भारत को प्रथम बार खोजते हुए कालीकट के समुद्र तट पर कब पहुंचा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। करा है क्वेश्चन में कि सबसे पहले कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल खोजा गया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, हड़प्पा को खोजा गया था। करा है लगातार बढ़ती कीमतों की प्रक्रिया कहलाती है, तो क्या कहलाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति। करा है उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक के पास, यानी कि संसद के पास रहेगा। करा है क्वेश्चन में कि 1916 में अखिल भारतीय होम रूल लीग की स्थापना किसके द्वारा किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एनी बेसेंट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है ये किस एकमात्र कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, बेलगांव अधिवेशन 1924। करा है क्वेश्चन में कि कंपनी निगम का निम्नलिखित में से किस पर लगाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, कंपनी के निवल आय पर। उसके बाद करा है क्वेश्चन में कि स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन था? तो इसका जो सही आंसर होगा जेबी कृपलानी। नेक्स्ट क्वेश्चन कराए वाणिज्यिक बैंक क्रेडिट सर्जित करते हैं, तो बासठ का सही आंसर डी हो जाएगा, अपनी जमा के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन करा दुधवा नेशनल पार्क स्थित है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, उत्तर प्रदेश में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं करा इसरो का पूरा नाम क्या है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन हो जाएगा। और इसके जो अभी अध्यक्ष है एस सोमनाथ है, दसवें नंबर के। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है प्रतिकूल भुगतान संतुलन की स्थिति कब उत्पन्न होती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, जब आयात आयात निर्यात से अधिक हो। कराए क्वेश्चन में उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, राष्ट्रपति। करा भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास किस आधार पर व्यक्त किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, प्रति व्यक्ति आय। करा किस बिहारी नेता की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एक विशेष अधिवेशन अगस्त 1918 में बंबई में हुआ? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सैयद हसन इमाम। करा गंगा नदी में इलाहाबाद से हल्दिया के बीच कौन सा अंतर्देशीय जलपथ है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एक पहला है। उसके बाद करा है क्वेश्चन में कि बिजली के एक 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 के डब्ल्यू एच से तो क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक, सौ वाट का बल्ब दस घंटे जलाया जाएगा तो उतना खपत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा एक तत्व के समस्थानिक में, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, प्रोटॉनों की संख्या समान होती है किंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न भिन्न हो जाएगा और द्रव्यमान भी भिन्न भिन्न हो जाएगा। उसके बाद कर रहा है क्वेश्चन में कि सूर्य से पर सूर्य से उत्सर्जित पराबैंगनी किरणें को कौन सी गैस रोकती है? तो इसका सही आंसर एक हो जाएगा, ओजोन हो जाएगा। और ओजोन के सूत्र ओ थ्री और इसका जो गंध होता है सड़े मछली की तरह। करा प्राकृतिक कार्बन का विशुद्ध रूप है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, हीरा। उसके बाद करा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में कौन सा एक कीट उपयोगी नहीं है? तो कौन है जो उपयोगी नहीं है? तो सी घरेलू मक्खी उपयोगी नहीं है। उसके बाद बात करेंगे तो करा निम्नलिखित में कौन ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, समुद्री समुद्र का पानी। प्रोड्यूसर गैस क्या है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, C O plus N two हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा किसी चुंबक को गर्म करने पर उसके चुंबक पर क्या असर पड़ेगा? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा।
उसके बाद कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा एक बायोगैस में उपस्थित नहीं है? तो अठहत्तर का सही answer option number C chlorine नहीं है। उसके बाद कह रहा है कि आँख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? तो इसका सही answer option number D retina, जिसको दृष्टिपटल कहेंगे। कह रहा है क्वेश्चन में कास्टिक सोडे का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो option number C sodium hydroxide हो जाएगा, NaOH। Next question कर रहा है तीन से विभाजित, तो इसका सही आंसर बता दीजिएगा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो मैथ को डायरेक्ट टिक लगा देंगे। बिरासी का सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और मैथ का भी कई वीडियो बनाया हुआ है। तिरासी का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चौरासी का भी सिंपल है, चौरासी का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और यहाँ पे इंग्लिश है तो इंग्लिश का सही आंसर मार लीजिए। पचासी का सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, पचासी का ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। छियासी की बात करेंगे तो छियासी का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सतासी की बात करेंगे तो सतासी का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अट्ठासी की बात करेंगे तो अट्ठासी थोड़ा सा देख लीजिएगा, अट्ठासी की बात करेंगे तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नवासी की बात करेंगे तो नवासी का सही आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। नब्बे की बात करेंगे तो नब्बे का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इक्यानवे की बात करेंगे तो करा हर घर पानी पहुंचाने की योजना में बिहार देश में खाली स्थान स्थान मिला है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, पहला हो जाएगा, इक्यानवे का पहला हो जाएगा। बानवे में वैशाली जिले के हाजीपुर निवासी खाली स्थान ने टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 में पुरुष एकल बैडमिंटन में फाइनल में यूके के डी बेथेल को हराया। तो बानवे का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। प्रमोद भगत हैं जो बैडमिंटन से थे, प्रमोद भगत, डी हो जाएगा। कह रहा है कि दिए गए शब्द को विलोम शब्द का चयन कीजिए, तो तिरानवे का यानी कि सहित का यानी कि विलोम क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, विहीन हो जाएगा। चौरानवे का पाव उखाड़ना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर एक हो जाएगा, हराकर भाग जाना। उसके बाद पंचानवे का जो सही आंसर होगा, पंचानवे का आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा।
छियानवे की बात करेंगे तो मुहावरे का करा चटनी हो जाना, तो छियानवे का सही आंसर ऑप्शन नंबर एक, बहुत जल्द खर्च हो जाना। अब बात कर लेते हैं संतानवे का। करा बिहार के किस जिले में तैरता हुआ सौर ऊर्जा बिजली घर तैयार किया जा रहा है? तो संतानवे का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सुपौल में। कहाँ? सुपौल में। उसके बाद करा बिहार में सभी इमरजेंसी सेवाएं कौन से डायल नंबर पर उपलब्ध होगी? तो डी हो जाएगा एक सौ बारह, एक सौ बारह। निन्यानवे का सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा। और सौ में सौ का सही आंसर करा किसी पीछे पीछे चलने वाला, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अनुगामी। तो बस सौ क्वेश्चन का वीडियो था। तो वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने मित्रों के पास ज़रूर सेंड कीजिए। वीडियो समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।